हलो फ्रेंड रादे रादे आज हम आपके साथ सेयर करेंगे बहुत ही टेस्टी बहुत ही लाजवाब नास्ता और यह बहुत ही जटपट बन जाता है अब हमारे चनल पर नए है तो सस्क्राइब का बटन दबाए वीडियो की साथ नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी और वेल आइकन को प्रेस करना बिलकुर मत भूलेगा चलिए हम वीडियो को सुरू करते हैं इसके लिए हमने बारिक कटा हुआ प्याज आलू को कद्दू कस कर लिया है और हरिमेट डाल दिया है अब एक बाउल में हम लेंगे मक्के का आठा जो इसको मकई बोलते है उसमें हमने हल्दी डाल दिया है आश्वात के अनुसार नमक डाल दिया है और इसे हम यह हमने मक्के का आठा और हल्दी नमक इसमें डाल दिया है और इसमें हम डालेंगे बारिक कटा हुआ प्याज और बारिक कटी हुई हरी मिर्च और ये एक हमने आलू ले लिया है, कच्चा आलू है, कद्दुकस किया हुआ उसे भी इसमें हम प्रिंट डाल दिया है इसे हमने बारिक कद्दुकस से किया है और इसे हम mix कर लेंगे फिर इसके बाद हमने अधे कटोरी की लगभग इसमें हमने चावल का आठा डाल दिया है चावल के आठा डालने से और ये खस्ता करारा ये नास्ता बनेगा और इसमें हमने धनिया की पत्ती डाल दिया है और इसे हम हाथों से मिक्स करेंगे पहले हम हाथों से mix करेंगे पानी बिल्कुल नी डालेंगे जितना आठा हमारा गुत पाएगा उतना गुत लेंगे जब हमें पानी के जुरुत पड़ेगी तब हम इसमें हम पानी डाल देंगे अब इसमें हम हलका हलका करके पानी डालेंगे और एक सक्त डो की तरह इसे हम तयार कर लेंगे थोड़ा सा पानी और डालेंगे क्योंकि चावल का आटा पानी सोकता है इस तरह से हमने इस डो को तयार कर लिया है एक हम छोटी सी लोईक इसे हातों में लेकर गोल गोल करेंगे अब इसे हम गोल गोल करने के बाद इसे हम एक इस तरह से गोल लोईक तरह कर देंगे फिर इसे हलका सा चप्टा कर देंगे इसे हमें टिक्की का सेब देना है इस तरह से आप हातों से बहुती सुन्दर सेब बनाए इसमें गोल एकदम गोल पेड़े के जैसे बना है अब इसे हम एक प्लेट में रख देंगे इस तरह से हम सारे पेड़े को बना देंगे यह गोल वाला पेड़ा है अब इसे एक बदर बनाई गquinho यह बहुत ही टेस्टी बना था इस तरह से हमने सारी लोईयों को गोलगो लाकार में तयार कर लिया है ठीकी के जैसे अब इसे हम आप हमारे चैनल पर नए है तो सिस्काइब को बटन दवाए वीडियो की शाइन नोटिफिकेशन आपके पास पहुशती रहेगी और वेल आइकन को प्रेश करना बिल्कुल मत भूलेगा इस तरह से हम एक एक करके ट्राइफेन में डालते जाएंगे यह हमने कडाई में तेल गरम कर लिया था और एक एक करके इसे हमें मीडियम फ्लेम पे रखना है सारा हमने इसमें डाल दिया है और इसको हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि यह जलेना जब एक साइड से हो जाएगा तब इसमें हम दूसरी साइड में इसे हम पलट लेंगे यह एक साइड से हो गया है आभ इसे हम दूसरी साइड में पलट लेंगे इसको ज्यादे हलका सुनैरा होने तक किसे हम बनाएंगे इसको हम पलट देंगे ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बना था आज ये देखिये हमने इसे बारबार अलट पड़के खुब अच्छे से इसे खस्ता बनाना है एक एक करके हमने आपने हमारे चनल को सस्क्राइब ना किया हो तो प्लीज चनल को सस्क्राइब कर दे और इस तरह से हमने ये अपने मक्य के आटे का नास्ता तयार कर लिया है अब इसे हम एक प्लेट में सर्फ करेंगे इस तरह से एक करके आप देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है और खाने में भी उसी तरह ही बहुत ही टेस्टी लग रहा था आप इसे एक बार जरूर ट्राइ करें और इसे आप अपने फैमिली फेंड के साथ जरू सेयर करें इस तरह से बनाएए मक्य के आटे का नास्ता कच्छे आलू से मिलाके और इसको आप साम की चाय सुबह में नास्ता में इसे अप ले सकते हैं इसे हम आपको तोड़ के देखिए हमने इसे तोड़ा है उपर से कुरकरा है अंदर से सौप्ट है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा धन्यवाद